नमस्कार दोस्तों, आप Crime Tak देख रहे हैं। बात करते हैं बिलकिस बानो मामले की। पूरा फैसला सुप्रीम कोर्ट ने पलट दिया।
पलट गया।
11 आरोपियों को अब जेल जाना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भैया ये तो सजा इनको मिली थी, सजा माफ किसने कर दी, क्यों कर दी, तमाम सवाल खड़े कर दिए। प्रवेश,
तो सबसे पहला तो चिराग जी, हम सीधे कोर्ट के वर्डिक्ट पे आते हैं। कोर्ट ने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखिए ये पुनर्विचार जो बोलते हैं हम कि वापस से रिव्यू पिटीशन डाला जाता है, रिव्यू पिटीशन फाइल किया जाता है, कोई भी डिसीजन के खिलाफ कोर्ट में जा सकते हैं। तो बिलकिस बानो खुद कोर्ट गई थी, उन्होंने रिव्यू पिटीशन डाला था। तो उसमें जो लोग जो सत्रह ग्यारह जितने थे, ग्यारह आरोपी जिनको सज़ा माफ़ की गई थी माफ़ी नीति के तहत, तो केस जो चल रहा था वो बॉम्बे हाई कोर्ट में चल रहा था, वो अधिकार महाराष्ट्र सरकार के पास था, लेकिन गुजरात सरकार ने इनकी माफ़ी दे दी थी, जो कि उनके अंदर आता ही नहीं था, उनके कंसे कर बिल्कुल
11 आरोपी थे, यानी गैर कानूनी था साफ साफ। सुप्रीम कोर्ट ने ये अपने फैसले में कहा कि भाई ये फ्रॉड एक्ट है, मतलब सरकारों ने, चाहे वो गुजरात की सरकार हो चाहे मुंबई की सरकार हो, प्रॉपरली कम्युनिकेट किया ही नहीं सुप्रीम कोर्ट में कि क्या चल रहा है।
कि फ्रॉड एक्ट, ये फ्रॉड एक्ट है।
आप सोचिए, सुप्रीम कोर्ट को अंधेरे में रखा और इसी बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट खफा हुआ और उसने कहा कि भाई इसमें तो हमने ये कहा था कि माफी तो ठीक है, आप देना आपका अधिकार है, लेकिन किस आधार पर दी जा रही है ये भी तो बताएं।
बिल्कुल।
ये कुछ नहीं बताया गया और इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने फैसला पलट दिया।
बिल्कुल।
इस फैसले की कई जगहों पर बहुत प्रशंसा हो रही है, लेकिन कई जगहों पर एक सवाल खड़ा भी हो रहा है।
बिल्कुल
सवाल ये खड़ा हो रहा है कि 2022 में जब इनको रिमिशन दिया गया, यानी कि सजा इनकी माफ की गई, तो कुछ ऐसे आरोपी थे जिन्होंने 15 साल से ज्यादा की सजा काट ली थी और कानून ही कहता है कि उसके बाद सजा माफी अगर आरोपी चाहे, सजा माफी की एप्लीकेशन लगाए तो उसको सजा माफी सरकार दे सकती है।
हम्म काट।
तो फिर क्या गलत किया?
गलत एक चीज़ थी चिराग जी, सज़ा आपको कहाँ मिली, केस कहाँ चल रहा था आपका? आपका केस चल रहा था बॉम्बे हाई कोर्ट में। क्या हो गया जब पहले ये घटना हुई, घटना हुई मतलब एक बार मैं एक बार फ्लैश में जाऊंगा, बिल्किस बानो की घटना हुई, उनके साथ गैंगरेप हुआ, उनको पाँच महीने की प्रेग्नेंट थी, उनके पूरे परिवार को मार दिया गया दंगे के बाद।
ठीक है, बिलकिस बानो, हम्म,
तो क्या हुआ, जब दंगे के बाद वहाँ की एक तबका चाह रहा था कि जो इन्वेस्टिगेशन हो वो फेयर होने के लिए उस इन्वेस्टिगेशन को मुंबई ट्रांसफ़र किया जाए, तो मुंबई हाईकोर्ट उसको, बॉम्बे हाईकोर्ट उसका वो कर रहा था, सुनवाई कर रहा था। तो जो फैसला सुनाया था बॉम्बे हाई कोर्ट ने और सीबीआई की स्पेशल कोर्ट देख रही थी, तो जो फैसला आया था सीबीआई की स्पेशल कोर्ट ने आया था, उस फैसले को बॉम्बे हाई कोर्ट ने मोहर लगाई थी दोनों जगह।
ठीक है, ठीक है,
फिर बॉम्बे हाई कोर्ट से इन्हें सज़ा मिल गया।
ठीक है,
अब सज़ा मिलने के बाद ये सज़ा काट लिए थे, चौदह पंद्रह साल के ऊपर जो सज़ा काट लिए थे, इसके बाद इन्होंने एक जो उसमें जितने जो थे आरोपी थे वो एक कल्प्रिट में से एक गया सुप्रीम कोर्ट, उन्होंने फाइल कर दी कि हमें हाँ रिमिशन की हमें मिलना चाहिए।
आरोपी था, रिमिशन,
तो उन्होंने बोला राज्य सरकार को बोला दो महीने में इनके बारे में बताइए। अब ऐसा हुआ नहीं, पहले सॉरी मैं वापस करेक्ट कर दूंगा, पहली बार पहली बार इनकी सुनी नहीं गई, तो इन्होंने ये सुप्रीम कोर्ट चले गए, ये गुजरात हाई कोर्ट गए, फिर गुजरात हाई कोर्ट से ये बॉम्बे हाई कोर्ट गए, फिर वहाँ से सुप्रीम कोर्ट चले गए।
हम्म, सुप्रीम कोर्ट चले गए,
सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अच्छा गुजरात हाई कोर्ट का है तो तुम लोग गुजरात गुजरात सरकार गुजरात सरकार से जाओ, उनके पास जाओ, और गुजरात सरकार को बोला कि दो महीने में इनकी आप बताओ कि क्या इसमें फैसला है, क्या स्टेटस है।
क्या स्टेटस है? हाँ,
लेकिन इन्होंने यहाँ कोर्ट को अंधेरे में रखा।
ये बंद थे गुजरात के जेल में, केस था पूरा गुजरात का, लेकिन जो केस का वर्डिक्ट आया था बॉम्बे हाई कोर्ट का आता है, तो ज्यूरिडिक्शन और जो आता है वो उनके हद में आती है।
यानी सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा कि भाई अगर फैसला लेना था तो महाराष्ट्र की कोर्ट लेती, मुंबई की कोर्ट लेती, ये गुजरात सरकार ने फैसला कैसे ले लिया, पहली बात।
बिल्कुल।
दूसरी बात ये कहा कि कुछ फैक्ट्स कंसील किए, सुप्रीम कोर्ट को बताए नहीं गए।
बिल्कुल। हम्म।
ये किस तरह का फ्रॉड हो रहा था आप सोचिए, इतने बड़े केस में जब पता था कि गोधरे में, गोधरा में दंगे हुए, उसके बाद बिलकिस बानो के साथ ये रेप की घटना हुई और उसके बाद आरोपियों को इसमें सजा भी हुई और सजा उन्होंने पूरी भी कर ली, उसके बाद उन्होंने माफी के लिए अर्जी लगाई, तो कुछ ऐसे फैक्ट्स थे जो सुप्रीम कोर्ट के समक्ष ही नहीं आए।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
सुप्रीम कोर्ट ने नाराजगी जाहिर की, लेकिन अब इस मामले में एक तरह से कहा जाए कि दो पक्ष आ रहे हैं।
अभी अब इसमें अब इनको अब
एक तरफ लोग ये भी कह रहे हैं कि भाई सजा पूरी कर ली तो फिर कितनी कितनी उम्र कैद चौदह के बाद रिव्यू होता है, हो गया रिव्यू।
सजा उम्र कैद थी, देखिए उम्र कैद थी, हो गया रिव्यू हो गया, लेकिन देखिए रिव्यू मैं बोल रहा हूँ, मुझे जा, जो जाना जिस चाहिए तरीके से चाहिए था उस तरीके से नहीं गए ना, आपने तरीका गलत अपनाया, जो तरीका।
नहीं तो अभी तो अभी तो बॉम्बे हाई कोर्ट ने फैसला सुना है ना, अभी तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी तो पेंडिंग है।
हाँ।
अगर मान लीजिए स्टेट यानी सरकार इनके खिलाफ, इस सजा के खिलाफ, सजा इन्होंने पूरी कर ली, अब हालांकि अब
हम्म। हम्म। अब इनके पास ऑप्शन क्या बचता है चिराग जी, वो बताऊंगा। अभी ये भी रिव्यू के लिए जा सकते हैं, ये सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के रिव्यू के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म, ठीक है,
हाँ, वो अब सुप्रीम कोर्ट सुने या ना सुने, वो पहली चीज़। अब ये खुद को सरेंडर करेंगे, इनको बोला है दो हफ्तों के अंदर सरेंडर कर देंगे। सरेंडर करने के बाद वही जो मा, माफ़ी नीति के तहत ये महाराष्ट्र सरकार के पास जाएंगे, महाराष्ट्र सरकार के पास ये फिर से अप्लाई करेंगे, तो वहाँ की सरकार क्या पता इन्हें दे दे, तो उनको रिलीफ अगर वहाँ की सरकार दे तो इनको रिलीफ मिल जाएगा।
ओके। नहीं, इस केस में जहां तक मुझे पता है बिलकिस बानो के साथ रेप हुआ था और सात लोगों की हत्या हुई थी।
हम्म। हत्या हो गई थी इनके परिवार के।
इस मामले में उम्र कैद अगर सजा मिली थी तो इस फैसले के खिलाफ अभियोजन पक्ष सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं गया कि इसमें फांसी होनी चाहिए?
हाँ बिल्कुल, वो गए थे, वो भी गए थे।
सुप्रीम कोर्ट कहाँ गए अभी? नहीं गए।
नहीं नहीं, वो सुप्रीम कोर्ट नहीं गए, अभी उनकी उनकी अपील तो यहीं रुक गई थी उन्होंने, लेकिन रिव्यू पिटीशन डाला था, उन्होंने पिटीशन फाइल की थी।
हाँ हाँ।
और बताना चाहूँगा कि ये मामला भी इतना ज़्यादा तूल इसलिए पकड़ा चिराग जी, ये जितने आरोपी हैं जब जो बाहर आए छूट कर, तो उनको इनके हार फूल मालाओं से इनका स्वागत कर रहा था। देखिए कोई छोटे मोटे क्राइम में नहीं गए थे यार, एक प्रेग्नेंट लेडी के साथ, जो पाँच मंथ की प्रेग्नेंट लेडी थी, इतने सारे लोगों ने उसके साथ रेप किया, उसके साथ के साथ परिवार वालों को ख़त्म कर दिया, तो कहीं ना कहीं वो सीरियस हीनियस क्राइम था।
तो क्या ऐसे आरोपियों के खिलाफ क्या सिर्फ उम्र कैद की सजा ही काफी है?
तो हम्म और एक और चीज़, कोर्ट ने एक और चीज़ पूछी थी पहले, जब पहले इनका फाइल हुआ था, जब कोर्ट ने सरकार को बोला था तो पूछी थी गवर्नमेंट ने कि इन्हीं सिर्फ आरोपियों को क्यों दिया, अगर है तो रिमिशन दे रहे हो आप, छूट दे रहे हो, माफ़ी नीति के तहत इनको दे रहे हो, छोड़ रहे हो, तो और आरोपी कहाँ हैं, और तुम और कोई नहीं दिखा इनको, और कोई स्टेट में नहीं है, तो आपने और किसी को नहीं, एक स्पेशल कैटेगराइज लोगों को आपने दिया है, तो ये भी कहीं ना कहीं पॉइंट में रखा।
और ठीक है, लेकिन सवाल एक ये भी उठता है ना कि जो बॉम्बे हाईकोर्ट ने फैसला दिया जिसमें आरोपियों को उम्र कैद की सजा हुई, क्या उम्र कैद की सजा काफी थी? क्या अभियोजन पक्ष को इस मामले में सुप्रीम कोर्ट का रुख अख्तियार नहीं करना चाहिए इस सजा के खिलाफ कि सजा और बढ़ोतरी हो? खैर वो तो आने वाले वक्त में पता चलेगा वो करेगी नहीं, नहीं, लेकिन इस बीच जो माफीनामा दिया गया था उसको खारिज कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। अब ये सारे आरोपी जेल दोबारा जाएंगे। सवाल ये भी उठता है कि जब एक केस में जेल जितनी सजा प्रिस्क्राइब्ड थी उतनी सजा मिल गई, जिन सेक्शंस में दोषी करार दिया उन सेक्शन में सजा मिल गई, तो फिर अगर रिमिशन दे दिया तो इसमें कौन सा गुनाह कर दिया? ये ऐसे तमाम सवाल है जो अब खड़े हो रहे हैं। खैर देखना होगा सुप्रीम कोर्ट में मामले का क्या हश्र होता है आने वाले वक्त में, क्या अभियोजन पक्ष इस सजा के खिलाफ जाएगा या जो रिमिशन अब जो मेरा जो खारिज हुआ है क्या उसके खिलाफ आरोपी जाएंगे।
बिल्कुल।
तमाम ऐसी चीज़ों की देखने वाली बात होगी। धन्यवाद।
धन्यवाद।